हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में लेके आई हूँ रक्षाबंधन स्पेशल sweet recipe, जो बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम खर्चे में बनके तैयार होने वाला है। मुश्किल से पचास रुपये की खर्च में हम यहाँ पे पाँच से छः सौ रुपये किलो मिलने वाली मिठाई बनाकर तैयार करेंगे, वो भी बहुत ही आसानी से। इसे बनाना बहुत ही आसान है और सुपर डुपर डिलीशियस हमारी Sweet recipe बनके तैयार होने वाला है। तो चलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए फुल वॉच करिएगा और इसे बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें लेना है एक पैन। पैन में यहाँ पर अभी पहले तो हमें कुछ नहीं डालना, यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदा यूज किया। अगर आप चाहे तो सेम तरीके से गेहूं के आटे की भी मिठाई बना सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा मार्केट जैसा बना रहे हैं तो इसलिए हमने यहाँ पर मैदा लिया है। अब मैदे को क्या करना है ना, हमें लो फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट तक भूनना है। गैस को हमें लो फ्लेम पे ही रखना है, हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम नहीं करना है। ना तो हमें इसका कलर चेंज करना है, कलर सेम ऐसे ही रहेगा, बस यहाँ पर जो है ना मैदे का कच्चापन निकल जाए, इसलिए हमें इसे चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे हम इसे भुनेंगे। अगर हाँ आप भी चाहते हैं कि आपकी भी रेसिपी एकदम परफेक्ट तरीके से बने तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ज़रा से भी नहीं करिएगा और सारे स्टेप को फॉलो करिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको क्या किया है ना, चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे भून लिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं दो चम्मच देसी घी। तो यहाँ पर मैंने इस मिठाई को देसी घी में बनाया क्योंकि मुझे एकदम प्योर देसी घी वाली मिठाई चाहिए, वो भी मार्केट की तरह। तो देसी घी को भी हम डाल के यहाँ पर दो मिनट तक इसको हम भूनेंगे। तो आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो ज़रा से भी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और हाँ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना तो एकदम मत भूलिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यहाँ पर फिर मैंने वापस से दो मिनट बाद जो है ना दो चम्मच और घी यहाँ पर ऐड कर दिया है। चार चम्मच है यहाँ पर, ये मतलब कि मैंने नॉर्मल चम्मच लिया, ज़्यादा बड़े साइज़ का नहीं है, जो रेगुलर हम घर में यूज करते हैं ना वही वाली चम्मच है। तो पूरे मैंने यहाँ पर चार चम्मच घी डाल दिए हैं और इसको भून लिया है। पूरा देखा जाए तो शुरू से लास्ट लास्ट तक हमने इसको दस मिनट भून लिया है। यहाँ पर मैदा हमारा भुन गया है और इसमें हल्की हल्की सी खुशबू भी आने लगी है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको एक थाली में जो है ना ट्रांसफ़र कर लिया है। और इसमें जब हम थाली में डालेंगे ना, इसको थाली में अच्छी तरह से हम फैला देंगे, क्योंकि जब हम घी डालते हैं ना थोड़ा सा इसमें क्या होता है मैदा में, जब मैदा भुनने लगता है ना थोड़ी सी गुठलियाँ जैसी होने लगती है। तो इस तरह से पहले हम इसको खूब अच्छी तरह से फैला देंगे, ये देखिए, और इसे रख देंगे हम साइड में ठंडा होने के लिए। जब तक मैदा हमारा ठंडा होगा ना तब तक हम क्या करेंगे, इसके लिए हम चाशनी बनाएंगे। तो चलिए इसे रख देते हैं रेस्ट में और चाशनी बनाना शुरू करते हैं। तो चाशनी बनाने में सबसे ज़्यादा हमें फॉलो करना रहता है सारे स्टेप को। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, वापस से वही पैन गैस पे रख देंगे और उसमें हम डालेंगे एक कटोरी चीनी। तो यहाँ पर मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधी कटोरी मैंने डाल दिया, उसी कटोरी से पानी।
अब इसे हम क्या करेंगे, मीडियम फ्लेम पे यहाँ पर चाशनी को पकाएंगे। यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदा लिया है, एक कटोरी चीनी, आधी कटोरी पानी। इस बात का आप मतलब कि बराबर से ध्यान रखिए। अगर आप चाहें तो यहाँ पर मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने मिठाई एकदम नॉर्मल, न तो ज़्यादा मीठा न तो ज़्यादा फीका ही बनाया है। चाशनी को हम खूब अच्छी तरह से यहाँ पर पकाएंगे जब तक कि चाशनी में खूब अच्छा सा बबल्स ना आने लगे। आप यहाँ पर देख रहे होंगे और चाशनी को यहाँ पर इस तरह से टच करेंगे तो ये देखिए चाशनी में हल्की हल्की तार बनने लगी है। तो यानी चाशनी में हमें तार बनानी भी है, लेकिन पतली वाली तार बनाने वाली है, मोटी वाली तार नहीं कि एकदम से मतलब होता है ना जो चाशनी टाइट सी हो जाती है वो वाली चाशनी। ये देखिए कुछ इस तरह से हमें जो ना चाशनी बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर चाशनी को पकते हुए पाँच मिनट हो गया, चाशनी बहुत ही अच्छी तरह से पक गई है। अब यहाँ पर हमने डाल दिया है कुटी हुई हरी इलायची। अब हम मिठाई में जो है ना मावा का फ्लेवर और मिठाई हमारी एकदम स्मूथ बने, मुंह में जाते ही घुल जाए, उसके लिए हमने यहाँ पर डाल दिया है दो से तीन चम्मच के करीब फ्रेश मलाई। जो दूध पे मलाई होती है ना, हमने वही मलाई यूज की है। इसे डाल के अच्छी तरह से हम इसमें मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मलाई भी जो है ना चाशनी में मिल गई है और चाशनी को हमने गैस पे से उतार लिया है। अब इसे हमें नीचे ही रखना है गैस पे से, और इसमें हमने जो मैदा भून के रखा है ना उसे हम यहाँ पर डालेंगे और इसको हम फटाफट मिक्स करेंगे, मतलब बिना देर किए हुए हम इसको मिक्स करेंगे। जब हम इसे चाशनी में डालेंगे ना तो कुछ चाशनी कुछ इस तरह से रहेगा, मतलब लिक्विड वाले फॉर्म में रहेगा। अब जैसे जैसे ये जो है ना हमारा मैदा ठंडा होगा, चाशनी ठंडा होगा, ये थोड़ा सा थिक होने लगेगा। तो यहाँ पर हमें जल्दी जल्दी से इसको मिक्स करना है ताकि मैदा में ज़रा से भी गुठलियाँ ना रहे और मिठाई हमारी एकदम परफेक्ट बने। अगर आपको लग रहा है कि आपकी चाशनी यहाँ पर पतली हो गई है तो आप इसको क्या करें ना, वापस से गैस पे रखिए और दो मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको पका लीजिए ताकि ये थोड़ा सा थिक हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको गैस पे नहीं रखा है, नीचे ही रख के इसको मैंने पाँच से छः मिनट तक लगातार चलाते हुए कुछ इस तरह से मिक्स किया है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जैसे जैसे ये मिक्स हो रहा है ना, थोड़ा सा थिक हो रहा है। और यहाँ पर इसी तरह से हम इसको मिक्स करेंगे कि इसमें की सारी गुठलियाँ जो है ना ख़त्म हो जाए। ये देखिए अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो मैदा जो है ना कढ़ाई को कुछ इस तरह से छोड़ने लगा है, यानी हमारी जो यहाँ पर मिठाई का डो है ना सेट होने के लिए रेडी हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, एक प्लेट लेना है, केक टिन लेना है या तो थाली लेना है जिसमें आपको इसको सेट करना है। उसमें हम अच्छी तरह से लगा देंगे घी। घी लगा के खूब अच्छी तरह से हम लगाने के बाद क्या करेंगे ना, ये जो हमने बना के रखा है ना डो मिठाई का, उसे हम इसमें डालेंगे और अच्छी तरह से थाली में इसको हम सेट करेंगे। वैसे तो आप इसका थिकनेस अपने हिसाब से रखिए कि मोटा रखना है या पतला रखना है। मैंने मीडियम साइज़ का रखा है, ना तो मोटा ही है ना तो पतला ही है, क्योंकि मिठाई का आप शेप देख रहे होंगे कि गोल गोल मैंने बना रखा है थोड़े से पेड़े की तरह, इसलिए मैंने इसका थिकनेस थोड़ा सा पतला ही रखा है। अब इसको हम चम्मच से इस तरह से फैलाएंगे। जब चम्मच से हम फैलाएंगे ना तो ये चम्मच में चिपकेगा, तो इसलिए क्या करिए ना, थोड़ा सा घी लगा लीजिए ताकि ये इसमें चिकनाहट बना रहे। तो यहाँ पर मैंने इसको खूब अच्छी तरह से फैला दिया है। ये देखिए ऊपर से थोड़ा सा ऐसे दिख रहा है, तो इसे हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा चिकना कर देंगे ताकि मिठाई दोनों साइड से देखने में एकदम प्रॉपर एक तरह से लगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इसको बहुत ही अच्छी तरह से सेट कर दिया है। अब इसे मैंने क्या किया ना, आपके पास टाइम है तो आप दो से तीन घंटे के लिए रख दीजिए, लेकिन मैंने इसको फुल नाइट के लिए रेस्ट पे रख दिया है। अब इसको आप अपने मनचाहे पीसेज में इसको कट करिए। तो यहाँ पर मेरे पास कोई दूसरा बर्तन नहीं था इसको कट करने के लिए, तो इसलिए मैंने चकली मेकर का यूज़ किया है। उससे क्या होता है ना, पीसेज ना तो ज़्यादा बड़ी होगी ना छोटी होगी। आपके पास कोई कटोरी, ग्लास या टिफ़िन हो ना, उससे कट कर लीजिए। अब इसके हम छोटे छोटे पीसेस करेंगे। अगर आप चाहे तो इसको ट्रायंगल शेप में, स्क्वायर शेप में, जिस तरह से बर्फ़ी की पीसेस होती है ना, उस तरह से आप कट करिए। मैंने इसको गोल गोल इस तरह से पीसेस की है, जो देखने में भी यूनिक लगेगा और मतलब कि जब हम सर्व करेंगे ना, जो देखेगा वो भी कहेगा कि कुछ अलग है। तो यहाँ पर हमने इसी तरह से क्या किया है ना, सारी मिठाइयों को कट कर लिया है। अगर आप चाशनी ज़्यादा थिक बना देंगे तो मिठाई क्या होगा ना, एकदम कड़क सा हो जाएगा, जो इसे चाशनी चाशनी दरदरा सा हो जाता है ना, वैसा हो जाएगा। यहाँ पर ना तो चाशनी को हमने पतला ही रखा है ना तो ज़्यादा गाढ़ा रखा है, इसलिए मिठाई जो हमारी बहुत ही स्मूथ है, मतलब कि ना तो दांत में चिपकेगा ना कट कट की इसमें आवाज़ आएगी। जैसी मिठाई मार्केट में मिलती है ना, सेम उस तरह से हमने इस मिठाई को बना के तैयार की है। तो ये देखिए काफ़ी पीसेज इसमें बन गई हैं। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर सारे पीसेस को कट कर लिया है। बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। कोई बत कह ही नहीं सकता है हमने इसे बिना मावा या बिना मिल्क पाउडर के बना के तैयार किया है। ना तो हमने इसमें दूध का यूज़ किया है, ना तो मावा का यूज़ किया है, ना तो मिल्क पाउडर ही यूज़ किया है। तो चलिए अब इसको हम साइड से इस तरह से छुड़ाएंगे। तो मैंने यहाँ पर देसी घी यूज़ किया है। इस देसी घी आपको तो पता ही होगा कि नीचे से चिपक जाता है। अब इसको हम इस तरह से निकालेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से ये मिठाई निकल जाता है कुछ इस तरह से। अगर साइड के किनारे फैल गए तो आप इसको हाथों से सेट करके इस तरह से कर लीजिए। अब इसी तरह से हम क्या करेंगे ना, सारी मिठाइयों को निकाल लेंगे। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं।
और इसको हम गार्निश भी करेंगे। आप इसको चांदी की पर्स से भी गार्निश कर सकते हैं, पिस्ता, बादाम, काजू, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उससे इसको गार्निश कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर सारी पीसेस इसी तरह से क्या किया है ना, एक प्लेट पे निकाल के रख लिया है। बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए काफ़ी पीसेस बन के रेडी हो गई। मैंने यहाँ पर चेरी होता है ना, उससे इसको गार्निश किया है। इससे क्या होता है, इसका लुक बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और देखने में भी बहुत ही डिलीशियस लगता है और खाने में भी बहुत डिलीशियस है। आप भी एक बार इस तरह से रक्षाबंधन पे जो है ना कुछ स्पेशल से Sweet recipe बनाइए, घर में भी सभी को बहुत पसंद आएगा और काफ़ी हाइजीनिक तरीके से बनके तैयार भी होगा। तो मार्केट में मिठाइयाँ तो त्योहारों पे खास कर कर जो है ना काफ़ी मिलावटी मिठाई बनके तैयार होता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि रक्षाबंधन पे आप बाहर से लाने की बजाय घर में इस रेसिपी को बनाइए, पूरी फैमिली आपकी तारीफ़ करने वाली है, जो भी गेस्ट आएंगे वो भी आपकी तारीफ़ करने वाले हैं। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा से भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और हाँ, इसको अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। रेसिपी आपको हमारी ज़रा से भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो पे एक लाइक और कमेंट करना तो बनता ही है। और हाँ, अगर आपकी कोई डिमांड हो तो आप अपनी डिमांड भी करके बता सकते हैं कि अगली रेसिपी मैं कौन सी लेके आऊँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.